है लो स्टुडेंट्स आज हम एट्थ क्लास का लेस्न नमबर थोर्ड इंग्लिश का करने जा रहे हैं डैडी ने कैसे डिसाइड किया कि वो जिन्दगी में क्या बनना चाहते हैं ये लेस्न स्टुडेंट्स रश्यन में लिखा गया था जिसके राइटर थे अलेक्जेंडर रस्किन और रश्यन से इंग्लिश में ये आपकी बुक में ट्रांसलेट करकर दिया गया है तो इस लेस्न में ये बताया गया है कि एक छोटा बच्चा अपनी जिन्दगी में हमेशा सोचता है कि वो बड़े होकर क्या बनेगा जो राइटर के डैडी थे उन्होंने भी सोचा कि वो बड़े होकर क्या बनेगे पर उनके बहुत सारे मकसद थे जिन्दगी में वो क्या-क्या बनना चाते थे बड़े ओकर ये हम इस लेसन में पढ़ने जा रहे हैं स्टार्टिंग लाइन जब राइटर के ड़े एक छोटे बच्चे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता कि तुम बड़े ओकर क्या बनना चाते हो ड़ेड़ी के पास हर बार जवाब तयार रहता बट इस टाइम इस आंसर वास डिफरेंट पर हर बार उनका अंसर अलग होता था सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि मैं एक चोंकीदार बनना चाता हूँ रात का चोंकीदार जो रात में अलग-अलग जगाओं की राखी करे सुरक्षा करे वो ये सोचकर बड़ा खुश होते थे कि जब सारा शहर सोया होता है तब रात में जो चोंकीदार होता है वो जागता है सैर करता है और अलग-अलग आवाजें भी निकालता है he was quite certain he wanted to be a night watchman when he grew up certain का मतलब है sure पक्का यकीन था उन्हें खुद पर कि वो बड़े ओकर एक रात का चोकीदार ही बने गए but then he thought of the ice cream man who came along daily with this bright green cart पर बाद में उनका विचार बदल गया उन्होंने सोचा कि मैं ice cream man बन जाओंगा ice cream बेचने वाला इंसान बन जाओंगा जो हर रोज वहाँ उनकी गली में आता था हरे रंग का चमकदार अपना काट लेकर काट का मतलब है अपनी रेड़ी लेकर if he became an ice cream man he could have a cart and eat all the ice cream he wanted to वो सोचते थे राइटर के डैड़ी ये सोचते थे कि अगर मैं ice cream man बन जाओं तो मेरे पास खुद की रेड़ी होगी ice cream वाली और मैं जब चाहूं उसमें से ice cream निकाल कर खुद खा जाओंगा so little daddy decided to be an ice cream man तो इसलिए छोटे डैड़ी ने ये सोचा कि अब मैं ice cream man बन कर रहूंगा next page little daddy's parents were surprised to hear that their son wanted to be an ice cream man छोटे डैड़ी के माता पिता ये सुनकर बड़े हरान हो गए कि हमारा बेटा एक ice cream वाला बनना चाहता है they thought he was only trying to be funny उन्हें लगा कि ये सिर्फ मजाकिया दिखने की कोशिश कर रहा है या सिर्फ हमारे साथ मजाक कर रहा है but little daddy seriously thought it would be a very tasty way of life when he grew up पर little daddy जो थे यानि जो छोटे डैड़ी थे उन्होंने सोच रखा था सच मुझ ये सोच रखा था कि ये बड़ा अच्छा तरीका होगा जिन्दगी जीने का जब वो बड़े हो जाएंगे और ice cream वाले बन जाएंगे then one day little daddy saw a man wearing a blue uniform at an auto workshop फिर एक दिन की बात है छोटे डैड़ी ने देखा एक ऐसे आदमी को जिसने नीले रंग की वर्दी डाली होई थी एक auto workshop में एक auto के spear parts जहां पर सही किया जाते हैं उस जगा पर the man was playing with all sorts of cars अलग अलग गाड़ीों के साथ वो आदमी खेल रहा था ऐसा डैड़ी को लग रहा था कि वो आदमी खेल रहा है पर असल में वो आदमी अलग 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 गाड़ीों को ठीक करने की कोशिश कर रहा था but those were real cars not toys वो सचमुच की गाड़ियां थी, वो सिर्फ खिलोने नहीं थे वो जो नीली वर्दी वाला इंसान था, वो गाड़ियों के नीचे अंदर तक रिंग कर चला जाता और कुछ अजीब सी गेम खेलने की कोशिश करता राइटर के डैड़ी ये सोच रहे थे कि वो इनसान गेम खेल रहा है पर असल में वो इनसान गाड़ी के नीचे बैठ कर गाड़ी के पुर्जों को ठीक कर रहा था चोटे डैड़ी ने पूछा कि ये आदमी कौन है तो वहां के एक करमचारी ने एक वर्कर ने कहा कि ये गाड़ीयों का मेकानिक है मेकानिक वो होता है जो गाड़ीयों के पार्ट्स को ठीक करें अब चोटे डैड़ी ने मन बना लिया कि मैं कार मेकानिक बनूँगा पहले वो चौंकीदार बनना चाते थे फिर उन्होंने आइस्क्रीम वाला इंसान बनने की सोची अब तीसरी बार उन्होंने अपनी जिन्दगी का मकसद बनाया कि वो कार मेकैनिक बनेंगे ही वुड प्ले ओल दा टाइम विद गार्स हर समय वो गाड़ियों के साथ खेला करेंगे इससे ज्यादा दुनिया में और कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता नथिंग ट्रूली सच में कुछ भी इससे ज्यादा अच्छा नहीं हो सकता था वेन डैड़ी सेड ही वुड बी एक आर मेकैनिक समवन आस्ट हिम बट वट अबाउट दा आइसक्रीम मैन जब डैड़ी ने कहा कि मैं कार मेकैनिक बनूँगा तो किसी ने उनसे पूछी लिया कि तुमने तो आइसक्रीम मैन भी बनना था तो फिर उस मकसद का क्या होगा डैड़ी ने प्रोब्लम इंडीड ये सच मुच में एक बड़ी समस्या थी डैड़ी है डिसाइड़ी तो बिकम अ कार मेकैनिक बट ही डिड नोड वांट तो गिव अप दा ब्राइट ग्रीन आइसक्रीम काट आलसो सून ही फाउंड अ वे आउट डैड़ी कार मेकैनिक तो बनना चाहते थे पर हरे रंग की चमकदार रेड़ी को और पिवो जाने नहीं देना चाहते थे असल में कहने का मतलब यह कि वो आईसक्रीम वाला इंसान भी बनना चाहते थे तो उन्होंने एक रास्ता निकाला एक स्लूशन निकाला मैं कार मेकैनिक भी बनूँगा और आईसक्रीम मैन भी बनूँगा डैडी ने ये कह दिया Everyone was very surprised हर कोई बड़ा हरान हुआ But little daddy said that would not be hard at all I will sell ice cream for some time in the morning Then I will go to the auto workshop There I will work with cars for some time And again go to sell more of ice cream छोटे डैडी ने कहा कि मेरे लिए कुछ मुश्किल नी होगा मैं सुबह ice cream बेचा करूँगा कुछ समय के लिए फिर मैं auto workshop पर जाया करूँगा वहां मैं गाडियों के साथ थोड़ी दिर काम करूँगा फिर मैं ice cream बेचने निकला करूँगा और दोपहर में फिर मैं auto workshop पर वापस आ जाया करूँगा In the afternoon I will again go back to a workshop Later I will go to sell more of ice cream I will park my green cart outside the workshop while I am working inside Daddy ने पूरी scheme बनाई हुई थी अपनी life की Daddy ने कहा कि मैं बीच में कभी ice cream बेचने निकल जाया करूँगा अपनी हरे रंग की रेड़ी को workshop के बाहर निकाल कर वहां वापस आ कर फिर मैं गाडियों के साथ काम किया करूँगा बला पूरा दीन उनका ice cream बेचते और गाडियों के साथ काम करते बीच जाये इस तरह की उन्होंने अपनी strategy बना रखी थी Everyone laughed to hear little daddy हर कोई छोटे डाड़ी की बातें सुनकर बड़ा हसता था It made him angry and he said If you laugh at me, I will be a night watchman also छोटे डाड़ी को गुसा आ गया ये देखकर कि सभी उनका मजाक उड़ा रहे हैं उन्होंने कहा कि अगर आप सभी मुझे पर हसोगे तो मैं फिर रात को चोंकी दारी भी करूँगा After all, there is nothing to do at night और वैसे भी मेरे पास रात को करने को तो कुछ काम होगा नहीं तो रात को मैं चोंकी दारी करूँगा दिन में मैं गाड़ियों का मेकैनिक भी बनूँगा और साथ सी साथ आइस क्रिम भी बेचूँगा तो ये तीन काम डैड़ी ने सोच लिए Students, डैड़ी ने ये तीन मकसद जो अपनी जिन्गी के बनाए थे तो इन तीनों में से डैड़ी आगे जाकर क्या बनेंगे क्या वो तीनों काम एक साथ कर पाएंगे और किस तरह से उन्हें बाद में समझ आएगी कि वो अपना काम ठीक कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे और डैड़ी की जिन्गी कैसे बदल जाएगी यह हम आने वाले कुछ तिनों में पढ़ेंगे और अब हम बात कर लेते हैं होमवक की होमवक आपको प्रोवाइड किया गया है लेस्सन थ्री वर्कशिट वन फिलिन्दा ब्लैंक्स फिलप्स दियोवे उप्शन में से आपने चूज करने है सबसे पहले डैड़ी एक डैश का चौणकीदार बनना चाहते थे ओप्शन दिये गए हैं आपको ओप्शन सही आपने चूज करना है तो डैड़ी की गली में एक आइस क्रिम वाला आदमी आता था अपने डैश रंग की रेड़ी के साथ नमबर त्री, the meaning of certain is dash certain word का मतलब क्या है वो आपने लिखना है वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है डैड़ी said that he could be a car dash डैड़ी ने कहा कि वो एक गाड़ी के डैश बनेंगे mechanic बनेंगे या driver बनेंगे वो आपने लिखना है उसके बाद students match ups, बड़े ध्यान से इनको आपने करना है आपको दो kolum तिये गए है, A kolum and B kolum A kolum में आपको कुछ words तिये गए है जैसे pilot, pilot का का काम क्या है? वो आपने B kolum में से चुन कर लिखना है pilot आपको पता है वो होता है जो aeroplane उड़ाए तो आपने B kolum में से एक word को या एक sentence को ले लेना है नमबर टू है doctor डॉक्टर वो होता है जो मरीजों का इलाज करे नमबर ट्री teacher teacher वो होता है जो students को पढ़ाए नमबर फॉर mechanic mechanic आपको पता है जो guardian के parts को ठीक करे और actor वो होता है जो किसी film में काम करे आपने सही काम को उनके word के साथ match कर देना है और आखरी part students आपने दी हुई वीडियो में से कोई दस कठिन शब्द लेने हैं उनको अपनी notebook पर note करना है और उनके spellings भी याद करने हैं तो ये थी students आज आपका lesson और आज की worksheet उमीद है आपको ये सारा concept अच्छी तरह से clear हुआ होगा thank you students